क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आप मार्केट में ट्रेड करना चाहते हैं लेकिन आपके पास पैसा जो है वो ख़त्म हो गया है, लेकिन आपके पोर्टफोलियो में काफ़ी सारे शेयर्स हैं? तो अगर आपके पोर्टफोलियो में काफ़ी सारे शेयर्स हैं और आप ट्रेड करना चाहते हैं तो आप उन शेयर्स को Pledge करके उनके अगेंस्ट आप एक मार्जिन ले सकते हैं और उस मार्जिन से आप ट्रेड कर सकते हैं। ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो आपको पता होना चाहिए। इसमें आप उससे ट्रेड जो है वो आप इंट्राडे शेयर्स में आप ट्रेड कर सकते हैं एंड फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में आप बाइंग सेलिंग कर सकते हैं। स्पेशली आप ऑप्शंस में यहाँ पे आप जो है वो बाइंग के लिए भी आप यूज़ कर सकते हैं एंड सेलिंग के लिए भी आप यूज़ कर सकते हैं। ये जो बाइंग वाला जो फीचर है ये नॉर्मली धन के अलावा और कहीं आपको नहीं मिलता है। तो आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि आप धन में किस तरह से आपके पोर्टफोलियो वाले जो शेयर हैं उनको आप Pledge कर सकते हैं और उनके अगेंस्ट मार्जिन लेके आप ट्रेड कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमको जो है ये हमारा ये यहाँ नीचे जो सेक्शन है यहाँ पे मनी वाला, इस पे हम जाएंगे और यहाँ पे आपको ये जो है ये सेक्शन दिखाई देगा जहाँ पे लिखा है गेट इंस्टेंट मार्जिन बेनिफिट। ये दिखा रहा है कि मुझे मेरे पास जो शेयर अभी हैं उन पे कितना मुझे मार्जिन मिल सकता है और यहाँ पे नीचे लिखा है pledge shares in your holding for margin benefit. तो आपके होल्डिंग्स में जो शेयर हैं उन पे आपको मार्जिन मिल सकता है। चेक करने के लिए आप यहाँ पे क्लिक कीजिए, मैं स्टार्ट पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखिए आपको दो ऑप्शन मिलते हैं। पहला है कि आपके जो शेयर हैं उनको आप Pledge करें और दूसरा है कि यदि आपके पास अभी शेयर नहीं और आप ख़रीदना चाहते हैं pledging के हिसाब से तो कौन से शेयर हैं जिन पे आपको हाई मार्जिन मिलता है वो आप यहाँ पे एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो पहले हम ये सेकंड वाला ऑप्शन जो है वो आपके सामने चेक करते हैं। तो मैं ये एक्सप्लोर बटन पे मैं क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ पे तीन चीज़ें हैं, थोड़ा सा ध्यान से देखिए। ये दोनों एक सेक्शन में आती हैं, ये दोनों एक सेक्शन में आती हैं। तो कैश इक्विवेलेंट क्या होता है ये सबसे पहले मैं आपको समझाता हूँ कि जब भी अगर कोई आप मान लीजिए आप ऑप्शन सेलिंग कर रहे हैं, ठीक है, और इसे आप ओवरनाइट होल्ड करना चाहते हैं, ओवरनाइट अगर आप इसे होल्ड करना चाहते हैं यानी कि आप पोजिशनल ट्रेड लेना चाहते हैं, तो उसमें आपको 50% जो है वो कैश चाहिए होता है और 50% आप अपना शेयर वाला मार्जिन आप उसमें यूज़ कर सकते हैं। तो 50-50 चाहिए होता है। तो जो कैश चाहिए होता है अगर आप उसमें या तो कैश यूज़ कर लें या कैश इक्विवेलेंट वाला मार्जिन यूज़ कर लें। तो यहाँ ये सारे जो ऑप्शंस आपके सामने लिखे हुए हैं ये मोस्टली लिक्विड फंड्स के हैं और इनको यदि आप Pledge करते हैं तो इनके अगेंस्ट आपको जो मार्जिन मिलता है वो कैश इक्विवेलेंट, यानी इक्विवेलेंट का मतलब है कि इक्वल टू कैश माना जाता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो अगर आप होल्ड करना चाहते हैं कुछ दिनों के लिए जो भी आपने ट्रेड लिया है तो आप ये कैश इक्विवेलेंट देख सकते हैं और इस पर आपको कितना मार्जिन मिलता है ये यहाँ पे दिखाता है। तो मान लीजिए अगर ये आपने एक हज़ार रुपये के अगर आपने ये ख़रीदे तो आपको ये बता रहा है कि आपको नौ सौ रुपये उस पर, यानी नाइन्टी परसेंट आपको जो है वो कैश इक्विवेलेंट मार्जिन मिलेगा। ठीक है, तो इस तरह से अगर आप इनको बाय करना चाहते हैं तो जितनी भी क्वांटिटी आप रखना चाहें, जो भी आपको बाय करना है, मान लीजिए मैं ये सबको मैं जो है वो यहाँ से हटा देता हूँ और सिर्फ एक अगर मैं मान लीजिए मैं यहाँ पे मैं दस क्वांटिटी डालता हूँ तो अब आपको यहाँ पे दिखाई देगा कि ये इन्वेस्टमेंट आपका कितना है और उस पर आपको कितना मार्जिन यहाँ पे मिलता है। ये इक्विवेलेंट टू कैश है। तो ये ऐसे ही दूसरे जो ऑप्शन है वो है इक्विटी एंड ईटीएफ। इस पर आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको आपके सारे शेयर्स जो हैं वो आपको यहाँ पे दिख जाएंगे। मैं ऐसे सबको हटा देता हूँ और मान लीजिए मैंने दो को सेलेक्ट कर लिया। ठीक है, अब अगर आप ये शेयर यहाँ से बाय करते हैं तो उस पर कितना मार्जिन मिलेगा ये आपको यहाँ पे दिखाई देता है। बाय करना है तो आप क्वांटिटी सेलेक्ट करके या इंस्टेंट बाय पे क्लिक कर सकते हैं। तो इस तरह से आप कैश वाला भी मार्जिन ले सकते हैं और नॉन कैश वाला भी मार्जिन ले सकते हैं। लेकिन अगर आप ओवरनाइट होल्ड नहीं करना चाहते हैं, सिर्फ इंट्राडे ट्रेड करना चाहते हैं अगर आप, तो आपको कैश मार्जिन की ज़रूरत नहीं है, इक्विटी मार्जिन से आपका काम चल जाएगा। ठीक है, तो ये तो हो गया जब आप शेयर खरीदना चाहते हैं मार्जिन के लिए तो कैसे। अब हम इससे पीछे जाते हैं, अब हम देखते हैं कि अगर हमने शेयर खरीद लिए हैं तो उनको Pledge किस तरह से किया जाता है। तो उसके लिए हम ये यहाँ पे गेट मार्जिन वाले बटन पे क्लिक करेंगे और इस स्क्रीन को हम समझ लेते हैं पूरा। ये अभी बता रहा है कि मेरे अकाउंट में जो शेयर्स हैं सारे, जो भी स्क्रिप्ट्स हैं, स्क्रिप्ट्स मतलब ये सारे जो नाम हैं, ये जो हैं ये इंडिविजुअल स्क्रिप्ट्स होते हैं, तो उन सब की वैल्यू कितनी है, उनमें से मैं क्या-क्या Pledge कर सकता हूँ, क्या-क्या मैं Pledge नहीं कर सकता हूँ। तो ये नीचे जो आपको दिख रहे हैं ये मेरे केस में रीट्स हैं, इनको मैं Pledge नहीं कर सकता हूँ। नॉर्मली सारे अच्छे जो बड़े शेयर्स हैं, सारे जो भी मतलब निफ्टी वाले शेयर्स हैं, बैंक निफ्टी वाले शेयर्स हैं, जो भी आपके एफ एन ओ वाले शेयर्स हैं, वो आप सब नॉर्मली Pledge कर सकते हैं। ठीक है, तो शेयर Pledge करने के लिए आपको क्या है, ये वाला जो चेक बॉक्स है ये ऑन करना है। ये ऐसे आपको नॉर्मली ऐसे मिलेगा, तो ये चेक बॉक्स आपको ऑन करना है। ये आपकी क्वांटिटी बताता है कि आपके पास क्वांटिटी कितनी है और ये बताता है कि उसमें से कितनी क्वांटिटी लॉक है। लॉक तो अभी लॉक नहीं है, ठीक है, और उसकी वैल्यू जो है वो यहाँ पे लिखी है और इस पे आपको 91% मार्जिन मिलेगा। ठीक है, तो आप इसका 91% निकालेंगे तो ये अमाउंट आएगा। I hope समझ में आया होगा। तो इसको आप Pledge कर सकते हैं। तो Pledge करने के लिए मैं यहाँ पे इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ और फिर प्रोसीड टू pledge शेयर पे मैं क्लिक करता हूँ। ठीक है, अब यहाँ पे आप अपना जो भी क्वांटिटी आपने रखा है वो दोबारा चेक कर लीजिए कि आपने 11 क्वांटिटी रखा है और उस पर आपको कितना मार्जिन फाइनली आपको मिलेगा वो आपके सामने यहाँ पे है। अगर ये आपको ठीक लग रहा है तो ये चेकबॉक्स को आप यहाँ पे ऑन कीजिए इस तरीके से एंड कंफर्म Pledge रिक्वेस्ट पे क्लिक कर दीजिए। ठीक है, यहाँ से आपकी रिक्वेस्ट जो है वो CDSL के पास जाती है और CDSL के पास आपको उसको OTP से वेरीफाई करना होता है, ठीक है। तो अभी आप इसको स्क्रॉल करके ऊपर जाएंगे तो देखिए इसने एक ओटीपी जो है वो ऑलरेडी आपको भेजा होगा, तो वो ओटीपी आपको यहाँ पे डालना है। ये ओटीपी आपको ईमेल पर भी आता है और सेम ओटीपी आपको जो है आपके मोबाइल फ़ोन पर भी आता है। तो वो ओटीपी अब मैं यहाँ पे जो है वो मैं डाल देता हूँ। तो मेरे केस में मुझे आया है two five seven five one two. तो ये मैंने यहाँ पे वेरीफाई पे क्लिक कर दिया। आप देख सकते हैं कि Pledge रिक्वेस्ट एक्सेप्ट हो गई है। अब ये जो Pledge है ये नॉर्मली पंद्रह मिनट के अंदर अंदर जो है वो अप्रूव हो जाती है, इसलिए इसे आप एक तरह से इंस्टेंट Pledge मान सकते हैं क्योंकि ये पंद्रह मिनट के अंदर अंदर अप्रूव हो जाती है। और ये Pledge आपको ध्यान रखना है कि सुबह के नाइन ए एम से शाम के नाइन पी एम के बीच में आपको ये रिक्वेस्ट देनी है pledging की। इसके अंदर आप अपनी रिक्वेस्ट दे सकते हैं और ये पंद्रह मिनट के अंदर जो है वो अप्रूव हो जाती है। तो अभी हमारी Pledge जो है वो चली गई है। अभी हम यहाँ से जो है वो रिटर्न जाते हैं हमारे होम पे और अभी पंद्रह मिनट के बाद हम चेक करेंगे कि हमारी रिक्वेस्ट जो है वो एक्सेप्ट हुई है कि नहीं हुई है। तो दोस्तों पंद्रह मिनट हो चुके हैं और यहाँ पे आपको आपका रियल टाइम मार्जिन जो है वो पता लग जाता है और देखने के लिए कि आपको मार्जिन मिला है या नहीं मिला है आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो मैं ये क्लिक करता हूँ और यहाँ पे आपको जो है वो दिखा रहा है कि आपके पास मार्जिन अवेलेबल कितना है। आप इसमें ये मोर पे यदि आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि देखिए ये मेरा ओपनिंग बैलेंस मुझे यहाँ दिख रहा है और ये जो है जो मैंने जो कोलेट्रल किया था नौ हज़ार कुछ का, उसके लिए मुझे ये एडिशनल मार्जिन जो है वो मिल गया है। तो ये एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। और फिर यदि आपको आपने जो शेयर Pledge किए हैं उसको Unpledge करना है तो आपको यहाँ ऊपर ये जो Pledge वाला सेक्शन है यहाँ पे जाना है। और इसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको ध्यान रखनी है, वो है कि unpledging का टाइम जो है वो नौ ए एम से लेकर तीन पी एम के बीच में ही है, उसी के बीच में आपको Unpledge करना है। पहली बात ये है इम्पोर्टेंट। और दूसरी बात ये है कि ये Unpledge करने की आपको डायरेक्ट ज़रूरत नहीं होती है। जैसे मान लीजिए अगर आप यहाँ पे जाते हैं और यहाँ पे आप अपने स्टॉक्स देखते हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ जो मेरे स्टॉक्स हैं उसमें ये जो है ये डायरेक्टली मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो यदि मुझे इसे सेल करना है तो मैं इसे डायरेक्टली सेल कर सकता हूँ। मैं इसे डायरेक्टली मैं इसे सेल कर सकता हूँ, यानी मुझे इसे जो है Unpledge करने की ज़रूरत नहीं है। अब मैं जब इसे सेल करूँगा तो ये ऑटोमेटिकली Unpledge हो जाएगा और फिर सेल हो जाएगा। तो अगर आप कोई शेयर बेचना चाहते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि आप पहले जाके Unpledge करें और फिर बेचें, आप उसे डायरेक्टली यहाँ से बेच सकते हैं। तो अभी मुझे ये बेचना नहीं है, लेकिन यदि आप Unpledge करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे जाएंगे, ये ऊपर Pledge वाला जो सेक्शन है यहाँ पे क्लिक करेंगे और जिस भी शेयर को आपको Unpledge करना है ये आप चेकबॉक्स सेलेक्ट करेंगे और नीचे जो है वो है प्रोसीड टू अनप्लेज शेयर, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप कंफर्म कर लेंगे कि आपका शेयर ठीक है, आपकी क्वांटिटी ठीक है यहाँ पे, और ये अभी आपको इतना मार्जिन जो है वो वो मिल रहा है। ये मार्जिन जो मिल रहा है ये ख़त्म हो जाएगा जब आप इसे अनप्लेज कर देंगे। और फिर अनप्लेज करने के लिए आपको ये कंफर्म अनप्लेज रिक्वेस्ट पे क्लिक करना है और आपके शेयर्स जो हैं वो इंस्टेंटली अनप्लेज भी हो जाते हैं विद इन फिफ्टीन मिनट्स। तो ये है दोस्तों अनप्लेज करने का प्रोसेस। अभी मैं इसे अनप्लेज नहीं कर रहा हूँ। आप यहाँ पे जो है मार्जिन समरी में देख सकते हैं कि इसका मार्जिन मुझे अभी यहाँ पे अवेलेबल है जो कि, और इसको मैं अभी इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए यूज़ कर सकता हूँ। मैं इससे ऑप्शंस बाय भी कर सकता हूँ और सेल भी कर सकता हूँ। तो आई होप आपको ये वीडियो से समझ में आया होगा कि किस तरह से आप अपने शेयर्स जो हैं वो प्लेज और अनप्लेज कर सकते हैं। एंड अगर वीडियो हेल्पफुल रहा हो तो एक थम्स अप दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, bye bye, have a good day.